क्या आप भी देना चाहते हैं अपने घर को एक नया लुक? तो कंचन ट्रेडर्स आपके लिए लाए हैं माबल, टाइल्स, कोटा स्टोन, ग्रेनाइट आधी की बहतरीन रेंज जो दे आपके घर को एक बहतरीन लुक. कंचन ट्रेडर्स आपको सभी चीजें उचित दामों पर उपलब्ध कराते हैं और सेल के साथ साथ कंचन ट्रेडर्स माबल्स और ग्रेनाइट की सर्विस भी प्रोवाइड करते हैं और फ्री कंसल्टिंसी भी करते हैं कंचन ट्रेडर्स के पास सारा सामान प्रीमियम क्वालि दो जीरो तीन एक नो दो दो एक जीरो चाह चाहाट नेर बर्ड लाइन जंक्शन 300 मीटर कैलिकट रोड पोर्ट ब्लेर साउथ अंदमान 744105. 500 जाइंट परसां जाइंट जवसे रशिन देना होगा हंड़ेट परसंट जॉब इस अरश पंदेन पर होगा हंड़ेट परसंट जॉब अनली फ़र एहलेंडिर्स यह बहुत बड़ा जॉलित मुद्दा है पुरा इंडमान के वाश्यों के लिए और मैं तो एक वार के मचबूत इमारत की नियू रखने वाने हैं आज उनका खुद का नियू चर्मरता हुआ दिखाई दे रहा है जिस यह के उपर आने वाना माता पिता के जो सपने छोटे छोटे सपने जो माता पिता होने अपने बच्चों को लेकर देखे है आज यो सपना अंदकार में जाता दिखाई दे रहा है ये बहुत बड़ा मुद्द है मैं तो बाते करता रहूंगा लेकिन पहले वक्ता बुलाने से पहले मैं यही कहूंगा खाली खंदों पर खाली खंदों पर थोड़ी सी भार चाहिए भीरोजगारों सहाथ रोजग़ चाहिए बंच में बैटे हुए हमारा कॉंगर्स का प्रेज़ेंट रंगाली राज़ान्दार जी हमारा मुंसुपल का कॉंसलर्स पी आरे मेंबर्स गिलापर्स प्रेज़ेंट डिस्टिक प्रेज़ेंट स्री अब्दुल अजीज जी बहुत बड़ा मुद्दा में हम लोग सड़क में उत्रा और हम वो मुद्दा से बात करेंगे वो मुद्दा के रिलेटर का भी बात करेंगे देंगे 100 परसंट जॉब रिजर्वेशन फॉर आइलेंडर्स का जो संगस सुरू किया तीन-चार मेनद पहले हम लोग सुरू किया वो टैम में हम लोग जो पर्मिशन नहीं मिला फिर भी हम लोग सड़क में उत्रा राजनिवास चलो का अंदोलोन का ट्राई किया बहुत कुछ हम लोग किया है आज पत्रकार ने पूछा सर ये आपका लास्ट है कि आपका सुरू आता है अगर अद्मिनिस्टेशन अमारा आवास सुन लेता ये लास्ट है अगर अद्मिनिस्टेशन सुन के कल परसू का अंदर में कुछ ऐसा एक ओर्डर निकालेंगे मरियम मैडम बोला थी कि ये जो आईलेंडर कार्ड का बारी में आईलेंडर कार्ड क्यों दिया गिया वो एक दौमिसल सर्ट्टिविकेट है मैडम ने लदात का बारी में बोला हम असाम का बारी में बोलता था असाम में एक 25-30 साल पहले एक बहुत बड़ा एक मुद्दा उटाया कि उधर का जो आदमी का नौकरी उधर ही में होना चाहिए करके बहुत बड़ा संकर्स हुआ बहुत बड़ा लड़ाई हुआ लेकिन प्रफुल जी प्रफुल जी उसका नाम हमको याद है जो सुडेंट्स यूणियन का था वह सक्सस हुआ था इन डिपार्टमेंट में युवा लोग और कोई तरीका नहीं है त्यरा जार रूप इन लोग जाके उदर में काम कर रहा है कोई-कोई 20 साल का नवग्री हो गया मेरी डिपार्टमेंट में कॉन्ट्रेक्टर्स लेकिन आज तक इन लोग का पर्मेंट किया नहीं ठीके युवा क्या करेगा तूरिसम डिपार्टमेंट को और इन लोग गिया है कुछ लोग बोट लिया है कुछ लोग डाइव सेंटर कोला है आज अमारा जो पिछला चीफ से इंट्री ने क्या किया expression of interest करके एक चीज ले गया इसका मतलब है आप अगर कोई चीज कोलना है department में apply करके आप बोलना कि department को आप कोलने वाला है आप तोड़ा इसको tender करिए tender करके government fix करेगा rate government को आप पैसा देना पड़ेगा एक आदमी को उपर आप पैसा देना पड़ेगा एन्वेस्मेंट ओ करेगा काम ओ करेगा लेकिन गौशन्स पी नहीं लेगा लाइसंस फी होने से साल में एक बार देने से फिर्मी Eyow कि यो ही ज्टी को स्थी डिंप एक तीन-चार दिन पहले कमर्शियल कभूशन के स सुच्वпр यह कैई चान से सुना, सुनने के बाद वो बोला कि पूरा करप्षन है अंदमान निकोबार का अंदर में, अंदमान निकोबार का अंदर में पूरा करप्षन है, एलक्सिरिटी डिपार्टमेंट करप्षन है, नाश्रल हाइवे में करप्षन है, ट्रांस्पोर्ट में करप्षन है, र किया क्या किया आपको मालूम है L.G. साब को हम ये C.I.D. का तुरू में एक कबर्द पहुंचाना मनता कि आप बोला कि C.B.A. इंक्री शुरू किया ट्रांसपोर्ट में एलक्सिटी में इंकरी शूरू किया है आई वैस्ष में शूरू चुछा आप पहले आपका सीर्सरेटिक ओपर सीवे इंकरी सूरू करिए आपको मालू होगा आपको मालू होगा कि यह कितना भ्रस्यचार इदर में हुआ है आपको ये पत्ते रिसेंट करना पड़ेगा चूंकि आप ही बोलता है कि आपका वहां से पुरा कर्प्शन हो रहा है ये बड़ा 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 शर्म का बात आपका जैसे कि आप सभी लोग कई साल से सुनते आते हैं कई दफ एड्मिस्टेशन के तरफ से अद्बार में एड्मिस्टेशन आता है कि 10,000 वेकंट पॉस्ट आज अन्नम एड्मिस्टेशन में प्रणिक बड़ा है यान्योज उसे पास एच्छे साल से स्विफ फासे हम अग्बार पर द्याते दें आज मुझे कहते हैं बहुत हो रहा है और बहुत ही खुशी हो रहा है एक को ज्वादी अंदर पाटी एक चप्रासी से लेकर प्रेजा केंडि़ उसके बाशों भी आज नाचिज एक सिकर्टी मेंबर जो अपधाणि इंदर पाटी से विशाल जाली जी आपने रिसेंटली अपने प्रेस प्राफिस में कहा था कि एंडेक पर संजोब इसर्वेशन होने कोई मामुली बात नहीं है इसके लिए हमें बहुत बहुत संगर्ष करना पड़ेगा आज वैस्पन से विशा जड़ेगी से विशा जाता हो ऐसे कौन से संगर्ष से ऐसे कौन से नहीं थे आप बताएए को इस पर्टी वैस संगर्ष को लड़ेगा आज अंडामान निकमा अड्मिस्टेशन या पर्टी इन पर्टी कहा है अंडामान निकमा अलेकर अपना गर्वेंडर आज पर्टी इन पर्टी कहा है आज पर देश पर सरकार बाट इंड पार्टी कहें, देश का हम मिनिस्टर आज पीजीपी कहें, देश का प्रदान मंदरी आज पीजीपी कहें, देश का प्रदान मंदरी आज पीजीपी कहें, देश का प्रदान मंदरी आज प्रदान मंदरी आज प्रदान मंदरी आज इस देश के पदान मंद्री नरेंग नमोदी जियाए थे, आप इस साथ जो उन्होंने पॉब्लिक मीटिंग किया, पॉब्लिक मीटिंग में उन्हें अनौन्स कर दिया, कि हम रोस आइलेंड, हैव लोग और निल का नम बदलती है, जो काम हमारे देश के पदान मंद्री का कहने से है सकता है, तो इस चीज़ को लेकर इस एंडेट पसंट जो बिसर्वेशन को लेकर देश का पदान मंद्री क्यों खामोस पड़ा है, यह अग्नमान निकवा बीजेबी पाटी क्यों खामोस पड़ा है, यह समार आजम बीजेब पुर से जाते है